प्रधानमंत्री ने गुजरात में किसान सूर्योदय योजना का किया शुभारंभ। प्रति बूंद अधिक फ़सल के मंत्र की आवश्यकता पर दिया ज़ोर। केंद्रीय स्वास्थ्य मंत्रालय ने कहा, देश में 70 लाख से अधिक लोग कोविड 19 के संक्रमण से हुए स्वस्थ। शारदीय नवरात्रि पर्व की महाअष्टमी और नवमी के अवसर पर शक्तिपीठों और देवी पंडालों में किए जा रहे हैं हवन पूजन। और प्रधानमंत्री के आत्मनिर्भर भारत की परिकल्पना को साकार कर रही हैं कोरबा ज़िले की जननी महिला स्व सहायता समूह की महिलाएँ। नमस्कार, आप देख रहे हैं दूरदर्शन समाचार, मैं हूँ मनीष अहलुवालिया और अब समाचार विस्तार से। प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदी ने आज गुजरात में तीन महत्वपूर्ण परियोजनाओं का वीडियो कॉन्फ्रेंसिंग से उद्घाटन किया। उन्होंने अहमदाबाद स्थित सिविल अस्पताल परिसर में देश के सबसे बड़े हृदय रोग चिकित्सा संस्थान UN Mehta Institute of Cardiology and Research Centre का उद्घाटन किया। प्रधानमंत्री ने गिर सोमनाथ, पाटन और दाहोद जिलों के किसानों के लिए किसान सूर्योदय योजना की भी शुरुआत की, जिसके तहत किसानों को दिन के समय अब बिजली उपलब्ध होगी। प्रधानमंत्री ने जूनागढ़ में गिरनार पर्वतीय रोपवे का उद्घाटन किया। श्री मोदी ने कहा कि किसान सूर्योदय योजना से किसानों के जीवन में खुशहाली आएगी।
नवरात्रि के इस पावन पर्व में मां अम्बे के आशीर्वाद से आज गुजरात के विकास से जुड़े तीन अहम प्रोजेक्ट्स की शुरुआत हो रही है। आज किसान सूर्योदय योजना, गिरनार रोपवे और देश के बड़े और आधुनिक कार्डियक हॉस्पिटल गुजरात को मिल रहे हैं। ये तीनों एक प्रकार से गुजरात की शक्ति, भक्ति और स्वास्थ्य के प्रतीक हैं। इन सभी के लिए गुजरात के लोगों की बहुत बहुत बधाई देता हूँ मैं।
प्रधानमंत्री ने कहा कि सौर परियोजना की दृष्टि से गुजरात अग्रणी राज्य है। यहाँ सौर ऊर्जा अब दिन के समय खेतों में सिंचाई के लिए उपलब्ध कराई जाएगी।
देश का पहला राज्य था जिसने सौर ऊर्जा के लिए एक दशक पहले ही व्यापक नीति बनाई थी। जब साल 2010 में पाटन में सोलार पावर प्लांट का उद्घाटन हुआ था, तब किसी ने कल्पना भी नहीं की थी कि एक दिन भारत दुनिया को one sun, one world, one grid उसका रास्ता दिखाएगा। आज तो भारत सोलर पावर के उत्पादन और उपयोग दोनों के मामले में दुनिया के अग्रणी देशों में है।
प्रधानमंत्री ने कहा कि हमें प्रति बूंद अधिक फसल के मंत्र को अपनाना होगा। प्रधानमंत्री ने जूनागढ़ के गिरनार में 130 करोड़ रुपए की लागत से बने मंदिर रोपवे परियोजना की भी शुरुआत की। इस ऐतिहासिक स्थल पर पर्यटकों और श्रद्धालुओं की संख्या बढ़ने से अब रोजगार के अवसर भी बढ़ेंगे। इस मौके पर गुजरात के मुख्यमंत्री विजय रूपाणी और उप मुख्यमंत्री नितिन पटेल भी उपस्थित थे। केंद्रीय स्वास्थ्य मंत्रालय ने कहा है कि देश में 70 लाख से अधिक लोग कोविड 19 संक्रमण से स्वस्थ हुए हैं। पिछले 24 घंटों के दौरान सड़सठ हजार से अधिक लोग इस संक्रमण से ठीक हुए हैं। मंत्रालय के अनुसार 10 राज्यों और केंद्र शासित प्रदेशों में कुल संख्या के इक्यासी प्रतिशत लोग ठीक हुए हैं। देश में इस संक्रमण से ठीक होने वालों की दर नवासी दशमलव सात आठ प्रतिशत हो गई है। इधर छत्तीसगढ़ में पिछले 24 घंटों के दौरान 2450 पॉजिटिव प्रकरण दर्ज किए गए हैं। वहीं दो सौ तिरासी मरीज अस्पताल से और दो हजार एक सौ सत्तावन मरीज होम आइसोलेशन से डिस्चार्ज किए गए हैं। प्रदेश में इस समय कुल 24,620 सक्रिय मरीज हैं। केंद्र और राज्य सरकार कोरोना संक्रमण से लोगों को जागरूक करने समन्वय बनाकर कार्य कर रही है। प्रदेश के स्वास्थ्य विभाग ने लोगों को बाजारों में कोविड 19 के नियमों का पालन करते हुए खरीदारी करने के दिशा निर्देश जारी किए हैं। छत्तीसगढ़ में कोरोना संक्रमण को रोकने केंद्र सरकार के साथ राज्य सरकार और स्वयंसेवी संस्थाएँ भी कार्य कर रही हैं। इसी कड़ी में बॉलीवुड के कलाकार शाहरुख खान ने शाहरुख खान के मीर फाउंडेशन ने छत्तीसगढ़ को 2000 पीपीई किट उपलब्ध कराई हैं। स्वास्थ्य मंत्री टीएस सिंहदेव ने मीर फाउंडेशन के प्रति आभार जताया है। पत्रकारों से चर्चा करते हुए श्री सिंहदेव ने कहा कि कोरोना योद्धाओं के लिए पीपीई किट उपलब्ध कराने और उनकी हौसला अफजाई करने के लिए मीर फाउंडेशन और अन्य संस्थाओं का वे शुक्रिया अदा करते हैं।
फिल्म जगत के साथियों ने सहयोग का हाथ आगे बढ़ाया था और छत्तीसगढ़ को भी पीपीई किट्स इत्यादि देके मदद की थी। हम लोगों ने उनको आभार व्यक्त किया, उनका धन्यवाद दिया। उसमें अच्छा लगा हम लोग को, खुशी हुई कि एक सुपरस्टार हमारे बीच में देश के शाहरुख खान जी, उन्होंने उस ट्वीट को रीट्वीट किया। तो एक अच्छा संवाद लगा कि केवल औपचारिकता ही नहीं है या एक पहल ही नहीं है पीपीई किट्स देने की, कि संबंध भी इस आधार पे बन सकते हैं। तो हम लोग तो उनको स्मरण करते ही रहते हैं। अगर शाहरुख खान जी छत्तीसगढ़ को भी स्मरण आगे करते रहेंगे तो हम लोग को बहुत अच्छा लगेगा।
गौरतलब है कि प्रदेश में कोरोना संक्रमण के प्रति लोगों को जागरूक करने अभियान सभी जिलों में चलाया जा रहा है और लोगों को कोविड नियमों का पालन करने के लिए भी कहा जा रहा है। बढ़ते हैं अगली खबर की तरफ। छत्तीसगढ़ राज्य महिला आयोग के अध्यक्ष डॉक्टर किरणमयी नायक ने राजनांदगांव जिले में महिला उत्पीड़न के करीब 15 मामलों की सुनवाई की। इस दौरान उन्होंने दोनों पक्षों की बातें सुनी। बाद में पत्रकारों से चर्चा करते हुए श्रीमती नायक ने बताया कि आयुष विभाग में कार्यरत एक महिला के मामले में भी आयोग के सदस्यों ने सुनवाई की है। इस अवसर पर राज्य महिला आयोग के सदस्यों के साथ ही महापौर हेमा देशमुख और प्रकरण से जुड़े लोग भी उपस्थित थे। खबरों का सिलसिला आगे भी जारी रहेगा। फिलहाल वक्त है एक छोटे से ब्रेक का।
वैश्विक महामारी कोविड 19 जिसका कहर संपूर्ण मानव जाति को अपनी आगोश में ले चुका है। टीका या दवाई उपलब्ध होने तक महामारी के खिलाफ मानवता की जंग जारी है। अब जब अनलॉक फाइव के तहत लगभग सारा देश खुल गया है, तब और भी आवश्यक है कि हम सतर्क रहें। ऐसे में सबसे जरूरी है समझदारी और बचाव। फेस मास्क कोरोना से रोकथाम का सबसे प्रभावी उपाय साबित हुआ है। विश्व स्वास्थ्य संगठन और विशेषज्ञों के शोध का भी यही निष्कर्ष है कि मास्क से मुंह और नाक को अच्छी तरह ढककर कोरोना संक्रमण को कम किया जा सकता है। मास्क पहनने से आप कोरोना से अपना और आसपास के लोगों का भी बचाव करते हैं। कोरोना संक्रमण से बचाव के लिए मास्क पहनने के साथ ही जरूरी है मास्क को सही तरीके से पहनना। बहुत से लोग मास्क से नाक और मुंह को सही तरीके से नहीं ढकते, जिससे संक्रमण का खतरा बना रहता है।
बिना मास्क या फेस कवर के घर से बाहर निकलने की अभी कल्पना करना भी सही नहीं है।
जुड़िए DD NEWS की खास मुहिम मास्क अप इंडिया के साथ। कोरोना से बचाव की इस पहल का हिस्सा बनने के लिए साझा कीजिए मास्क पहनने के अपने अनुभव, अपने विचार हमारे साथ फेसबुक और Twitter पर।
और ब्रेक के बाद एक बार फिर स्वागत है आपका दूरदर्शन समाचार में। शारदीय नवरात्रि पर्व की महाअष्टमी और नवमी के अवसर पर आज देश सहित प्रदेश भर के शक्तिपीठों और देवी पंडालों में हवन पूजन विधि विधान से किए जा रहे हैं। इस्पात नगरी भिलाई में कोविड 19 के नियमों का पालन करते हुए श्रद्धालु मां दुर्गा की आराधना कर रहे हैं। यहां बंगाली समाज की ओर से दुर्गा उत्सव का आयोजन किया गया है। यह उत्सव चार दिनों तक चलता है। इस दौरान काली और दुर्गा मंदिरों में सुबह से लेकर देर रात तक श्रद्धालु मां के दर्शन कर रहे हैं। दुर्गा पंडालों में षष्ठी पूजन के साथ दुर्गा पूजा उत्सव की शुरुआत होती है। माता का विधिवत श्रृंगार किया जाता है। बंगाली समाज के लोग दुर्गा उत्सव में पुष्पांजलि, संधि पूजा, सिंदूर दान किया विधि विधान से आयोजन करते हैं। मां दुर्गा की आरती बंगाल के पारंपरिक ढाक वादन की रस्म से की जाती है। महाअष्टमी और नवमी के अवसर पर विभिन्न शक्तिपीठों में हवन पूजन किया जा रहा है। वहीं घरों में लोग कन्या भोज का आयोजन भी कर रहे हैं। इधर रायपुर स्थित महामाया मंदिर, काली माता मंदिर, बंजारी माता मंदिर सहित अन्य मंदिरों और देवी पंडालों में आज अष्टमी का हवन किया गया और श्रद्धालुओं ने मां के दर्शन किए। वहीं डोंगरगढ़ स्थित मां बमलेश्वरी के मंदिर में कोविड नियमों का पालन करते हुए भक्त देवी मां के ऑनलाइन दर्शन कर रहे हैं। इस बार मंदिर में करीब पांच हजार से अधिक ज्योति कलशों की स्थापना की गई है। प्रदेश की राज्यपाल सुश्री अनुसुईया उइके ने नवरात्रि के अवसर पर मां बमलेश्वरी के दर्शन किए और पूजा अर्चना कर देश प्रदेश की खुशहाली और तरक्की की कामना की। बाद में पत्रकारों से चर्चा करते हुए राज्यपाल ने कहा कि इस बार कोरोना संक्रमण को देखते हुए नवरात्रि का पर्व सादगी के साथ मनाया जा रहा है। भक्तों को देवी मां के ऑनलाइन दर्शन कराए जा रहे हैं। उन्होंने लोगों को कोरोना वायरस के प्रति जागरूक रहने के लिए भी कहा। इस बार की दीपावली में प्रदेश के लोग मिट्टी के साथ ही गाय और के गोबर से बने दियों से भी घर को रोशन कर सकेंगे। विभिन्न जिलों में स्व सहायता समूहों की महिलाएँ इको फ्रेंडली दियों, घरों में के सजावटी सामान और मास्क बनाने में जुटी हुई हैं। केंद्र सरकार की राष्ट्रीय ग्रामीण आजीविका मिशन इन महिला समूहों के लिए वरदान साबित हो रहा है। कोरबा जिले के कटघोरा विकासखंड में जननी महिला समूह की महिलाएँ प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदी के आत्मनिर्भर भारत की परिकल्पना को साकार कर रही हैं। ये महिलाएँ कोरोना काल में मास्क, रक्षाबंधन में स्वदेशी राखी और अब दीपावली के लिए इको फ्रेंडली दिए बनाने का कार्य कर रही हैं।
जननी महिला समूह की सचिव अनुपमा निषाद ने बताया कि वे प्रधानमंत्री के आत्मनिर्भर भारत की सोच से काफी प्रभावित हैं।
हम लोग का मतलब मास्क भी तैयार हुआ, फिर अभी दिए ही बनाए जा रहे हैं। इसीलिए मतलब आधा हम लोग श्रेय प्रधानमंत्री मोदी को भी दे रहे हैं कि महिलाओं को जागरूक बनो, उसका उद्देश्य भी है।
महिला समूह की सदस्य देवश्री जायसवाल और सरस्वती लकड़ा ने बताया कि प्रशिक्षण मिलने के बाद उन्होंने दीपावली के लिए गोबर और मिट्टी के दिए बनाने का कार्य शुरू कर दिया है।
तो हम लोग घरों घर में अपना स्वयं का दिया बनाया हुआ है, उसको घर घर जलाना चाहते हैं और साथ ही मोहल्ले में जनपद में, ज़िले में और मुख्यमंत्री के सीएम के पास भिजवाना चाहते हैं ताकि हमारा दिया सभी के आँगन में जले और प्रकाश में सभी जगह फैले।
यह हम लोग के महिला समूह द्वारा बनाया जा रहा है और इसमें लागत जो भी है ये अपने समूह क्लस्टर की तरफ से दिया जा रहा है, जिसमें हम लोग सबको सहयोग दे रहे हैं। और यह हाँ जी, ये जो गोबर के दिए जो बन रहे हैं इसमें पचास प्रति पचास पैसे की लागत लग रही है और जो बाकी जो दिए बन रहे हैं वो जो जिस तरह से उसमें कारीगरी हो रहा है उसी हिसाब से उसकी तय मूल्य तैयार किया गया है।
जिला पंचायत कोरबा के मुख्य कार्यपालन अधिकारी कुंदन कुमार ने बताया कि राष्ट्रीय ग्रामीण आजीविका मिशन के तहत महिला समूहों को प्रशिक्षण देकर आत्मनिर्भर बनाने का प्रयास किया जा रहा है। इससे महिला समूहों में काफी उत्साह है।
इसमें बेसिकली हमारा हैंड होल्डिंग का और ट्रेनिंग का सपोर्ट रहता है और हम लोग जो उनको आरएफ देते हैं, रिवॉल्विंग फंड देते हैं, सीआईएफ देते हैं, उनको वीआरएफ देते हैं और बैंक लिंकेज का काम जो हम करते हैं कि जो सहायता स्व सहायता समूह अच्छा काम कर रही हैं और जिनकी आय बहुत अच्छी है तो उनको बैंक से बहुत जल्दी उनका प्रकरण, उनको उनको लोन मिल जाए, उनका प्रकरण ज़्यादा लंबित ना हो। तो हमारे जितने भी एडीओज हैं, बीपीएम्स हैं, डीपीएम्स हैं, उनका रोल ये होता है कि बैंक से उनको जल्दी लोन मिल जाए कि उनकी कोई भी आजीविका गतिविधि जो है रुके नहीं।
जननी महिला समूह की महिलाएँ बाजार में इको फ्रेंडली दिए बेचकर आत्मनिर्भर भारत का सपना साकार कर रही हैं। और समाचार के इस अंक में इतना ही, लेकिन आप कोरोना से बचाव के लिए मास्क, सैनिटाइजर के साथ ही सोशल डिस्टेंसिंग का भी पालन करें। कोरोना को हराना है, मास्क जरूर लगाना है। और इसी के साथ ये समाचार बुलेटिन समाप्त हुआ। नमस्कार।